देखिए बीजेपी रोज नए नए हट गंडे अपनाती है और उस हट गंडे में फंसते हैं कौन आम जानता और आम जानता जिस तरीके से फंस जाते हैं तो वो सारा कुछ नकाम हो जाते हैं मैं आपको बताता हूँ तो जिस तरीके से आज मोधी परदर्शन, बीजेपी परदर्शन में लोग उतर चुके हैं और जिस तरीके से बिरोध जाताया जा रहा है, मोधी पर इतना ज़्यादा बिरोध जाताया जा रहा है कि वो आम जानता ही जान रही है जिस तरीके से बताया जा रहा है कि आज रोड सो भी करना टका कि विजय पूरा में राहुल गंदी की है वहाँ पर भी कुछ नेता पहुंच चुके थे और वहाँ पर भी उस बिरोध परदर्सन को लेकर के ये जताया जा रहा थे कि एक तरफ मोधी है तो एक तरफ राहुल गंदी है मोधी के लोग राहुल गंदी को बिरोध कर रहा है और राहुल गंदी के लोग मोधी को बिरोध कर रहा है यही चल रहा है आज कल देश में तो जिस तरीक से बताया जा रहा है कि BL समयुकता रानी जो है वो कॉंग्रेस में कल सामिल हुई थी तो उस पर भी लोग आरोप लगा रहे थे कि यह अब BJP छोड़ कर क्यों कॉंग्रेस में गई उन्हें कॉंग्रेस में सामिल इसलिए किया गया ताकि वो BJP में कुछ काम कर रही थी और उन्हें नकाम कर दिया जा रहा था ऐसा उन्होंने दावा किया है तो जिस तरीक से BL रानी समयुकता कॉंग्रेस में कल सामिल हुई तो उसको लेकर यहाँ पे BJP के कुछ लोग अपसब्द कह रहे थे और पाता नहीं अब जिस तरीक से बताया जा रहा है कि अब BJP के लोग जब कॉंग्रेस में सामिल हुई और बताये यह भी जा रहा है कि जिस तरीक से मोदी इतना जदा हमला करवा दिये है BJP एतना जदा हमला कर रही है और तहस नहस दुनिया को मिला कर रख दिये उसका कारण क्या है स्रीप लोगों को लूटना और जिस तरीक से लोगों को भसा कर स्रेफ वोट एकठा करना यही BJP का दावा है लोगों तो यहां तक यह उमीद कर रहे थे कि जिस तरीके से 40 40 जवान को यहां पे सहीद करवा दिया मोधी अपने हतकंडे अपना कर 300 RDX लगा करके 40 जवानों को सहीद करवा थे वो सुरिप अपना हतकंडे अपना वोट एकठा करने के लिए और यहां तक कि वो 40 जवान को जब उन्होंने मार दिया तो उनके नाम पर वोट कठा कर रहे थे कि आपका वोट मिल सकता है क्या उन 40 जवानों के नाम पर तो यही सब को लेकर कि यहां पे तरह तरह के विरोध परतरस्तन जब जताये जा रहे हैं तो बीजेपी के कुछ ऐसे नेता हैं जो उनको यह सब बाते घटक रही है वो कह रहे हैं कि आखिर में ऐसा देश में कैसे किया जा सकता है अब आप ही बताइए कि जब यह मामला इतना जदा बढ़ा तो उसको कम करना चाहिए था बीजेपी को वो चीज नहीं करना चाहिए था जो आम जानता को तकलिफ वहुझी लेकिन उनका काम बस यही रह जा रहा है कि आम जानता को परेसान करना और उनके वोट एक अठक कर लेना उनको बैदला फुसलागर और बाद में इतना जदा उनको तंग कर देना कि वो जीने के लिए भी ना बचे बस यही सब बात स्रिप कॉंग्रेस को अभी अच्छा लग रहा है तो उनको मदद कर रहा है और जदा परसान खड़ी कर दे रही है तो इसको लेकर देश में अफरा तफरी तो मचे गहीं जिस तरीकत से आज बीजेपी के नेता कॉंग्रेस में सामिल हो रहा है तो उसका भी बीरोद बीजेपी कर रही है रख रहे हैं वो लोग और जिस तरीके से लोगों को प्रैसानिया ज़लना पड़ रहा है इसको कम करने के लिए कॉंग्रेस खड़ा हो रही है वराश्रचार के मुद्धे पर आवाज उठा रही है सिर्फ गलत हो रहा है वहाँ पहुंश रही है तो बीजेपी के ये सब बात उनको गलत रग रहा है क्योंकि ये सब उनको बहुत गलत लग रहा है क्योंकि लोग अच्छे का गाल पे नहीं चल रहे हैं अच्छे से नहीं कारे कर रहे हैं उनको ये फायदा हो रहा है कि वो अच्छे कार को नहीं कर सकते हम जो कहेंगे वो ही करेंगे तो बीजेपी सरका विजेपियाना अपना उल्टा कदम खड़े कर रही जिससे देनश पर्सान हो रहा है देस के लोग पर्सान हो रहा है और जीना हरम कर दिया है विजेपिया से अगो Kir弃 बिटिक कर देश brand को भां। या कोंग्रेस नीचे कॉमेंट बक्स में हमें ज़रूर बताना और अगले नियूज के लिए चैनल को सब्स्राइब ज़रूर कले जगा क्योंकि हर दम रेगूलर आपको अबडेट मिलती रहेगी